फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे जबलपुर संभाग के जिलों के बारे में और उन जिलों के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे। तो चलिए शुरू करें। जबलपुर संभाग में दोस्तों आठ जिले हैं और आठ जिले इस प्रकार हैं: जबलपुर, मंडला, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, कटनी और डिंडोरी। अब इनको हम क्रम से देखेंगे और इनके कुछ क्या कुछ खास है इन जिलों में उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले लेते हैं जबलपुर जिला। जबलपुर जिले की जो जनसंख्या है वह छब्बीस लाख सड़सठ हज़ार चार सौ उनहत्तर है। क्षेत्रफल है दस हज़ार एक सौ साठ वर्ग किलोमीटर और ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है मध्य प्रदेश का। इसका क्षेत्रफल है दस हज़ार एक सौ साठ वर्ग किलोमीटर। पर्यटन स्थल देखें जबलपुर के तो यहाँ पर मदन महल, चौंसठ योगिनी का मंदिर है, पिसनहारी की मड़िया है, पीजनहरी जैन तीर्थ है, मंदिर माला देवी मंदिर है, भेड़ा भेड़ा घाट है यहाँ पर, धुआंधार जलप्रपात व सफ़ेद संगमरमर हेतु यह प्रसिद्ध है। धुआंधार जलप्रपात एकमात्र जलप्रपात है जो संगमरमर की चट्टानों से बना हुआ है। भारी वाहन कारखाना है यहाँ पर, gun garage and ordnance factory Khamaria में अवस्थित है। मध्य प्रदेश का मानक समय भी जबलपुर से लिया गया है और लिया जाता है। और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में जबलपुर में हुई थी और इसे न्यायिक राजधानी भी कहते हैं। रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी यहाँ पर, महर्षि वैदिक यूनिवर्सिटी है, दो यूनिवर्सिटी यहाँ पर। देश का पहला रत्न परिष्कृत केंद्र भी अवस्थित है। महात्मा गांधी सामुदायिक विकास प्रशिक्षण केंद्र भी है। पोस्ट एंड टेलीग्राम वर्कशॉप है। मध्य प्रदेश का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जो उन्नीस सौ चौंसठ में बना जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जबलपुर में है। त्रिपुरी ऐतिहासिक नगरी है जो कलचुरी, जो हमारे यहाँ के कलचुरी राजवंश थे वहाँ जबलपुर में, वहाँ की ये राजधानी थी। तिगवा नामक गांव में त्रिपुर सुंदरी देवी माँ का प्रसिद्ध मंदिर है। रूपनाथ में अशोक का अभिलेख मिला है। जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा बड़ा जिला है। महिला एनसीसी प्रशिक्षण कॉलेज भी यहाँ पर, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान एवं ट्रेनिंग सेंटर क्षेत्रीय कार्यालय भी यहाँ जबलपुर में अवस्थित है। देश का प्रथम पुनर्वास विकलांग केंद्र है। मध्य में यह गोंडवाना क्षेत्र का मध्य बिंदु था।
और तिलवाड़ा घाट पर महात्मा गांधी की अस्थियां प्रवाहित की गई थी नर्मदा नदी में। उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन हुआ था। तिगवा में गुप्तकालीन विष्णु मंदिर, बरेला में दुर्गावती समाधि स्थल है। बरगी गांव में रानी अवंतीबाई बांध नर्मदा नदी पर अवस्थित है। मध्य प्रदेश का द्वितीय पशु चिकित्सा महाविद्यालय भी जबलपुर में है। थल सेना का शास्त्र स्कूल, शस्त्र स्कूल है दो, दोस्तों, इसको शस्त्र पढ़ें, गलत टाइप हो गया। थल सेना का शस्त्र स्कूल जबलपुर में है। पश्चिम मध्य रेलवे मुख्यालय जबलपुर, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 2003 को की गई। लकड़ी चीरने का मुख्य केंद्र जबलपुर है। मध्य प्रदेश राज्य का एकमात्र कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय जबलपुर में है। बीड़ी उद्योग का महत्वपूर्ण केंद्र भी जबलपुर है। जबलपुर को आम्र जिला भी घोषित किया गया है। आम्र मतलब आम। प्रदेश की संस्कार राजधानी भी कहा गया है इसको। सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह जबलपुर में ही आयोजित होता है और गंगऊ दुर्गावती अभ्यारण्य भी जबलपुर में है। अब देखते हैं दूसरा जिला कटनी जिला। कटनी जिले की जो जनसंख्या है बारह लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ चौरासी है। क्षेत्रफल देखें तो चार हज़ार नौ सौ उनचास वर्ग किलोमीटर। उन्नीस सौ अंठानवे में जबलपुर से अलग होकर कटनी जिला बना था। उपनाम इनके कटनी का अन्य उपनाम है चूना नगरी, मार्बल नगरी। यहाँ का रेलवे जंक्शन मुंडवारा के नाम से भी प्रसिद्ध है। एसीसी सीमेंट फैक्ट्री कैमूर में है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री भी है। सहकारी क्षेत्र का कीटनाशक दवाई बनाने का संयंत्र कटनी में स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश में चूने का सर्वाधिक उत्पादन कटनी में ही होता है। यहाँ की प्रमुख नदी केन नदी है। देश की पहली किन्नर महापौर कमला जान यहीं की थी। बहुरीवन बहुरीवन प्रसिद्ध धार्मिक और पुरातत्विक स्थल है। शांतिनाथ की बारह फीट ऊंची जैन तीर्थ की मूर्ति है। रूपनाथ मौर्यकालीन स्थल है, जो पाली भाषा में अशोक का अभिलेख भी यहाँ पे है और पांच लिंगी शिव प्रतिमा तथा तीन पवित्र कुंड यहाँ मिले हैं और वो तीन कुंड हैं रामकुंड, सीता कुंड और लक्ष्मण कुंड। टीगवन, यहाँ पर ओरछा वीर आल्हा उदल ने माधवगढ़ के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी और गुप्तकालीन ब्राह्मी लिपि का अभिलेख भी प्राप्त हुआ है। झिंझरी झिंझरी है जो रंगीन चित्र चौदह विशाल चट्टानें जो प्रागैतिहासिक स्थल हैं। अब बात करते हैं तीसरा जिला सिवनी जिला। जनसंख्या देखें तो तेरह लाख उन्यासी हजार एक सौ इकतीस है। क्षेत्रफल है आठ हजार सात सौ अंठावन वर्ग किलोमीटर। सिवनी को मध्य प्रदेश का लखनऊ भी कहा गया है। मैराथन का मेला लगता है।
पेंच राष्ट्रीय उद्यान में मोगली लैंड बनाया गया है, इसका नाम प्रियदर्शनी पार्क भी है। काली मूछ चावल एवं मावा बाटी के लिए लखनादौन प्रसिद्ध है। नदी यहाँ की प्रमुख बैनगंगा नदी है, जिसका उद्गम मुंदारा से हुआ है। भीमगढ़ बांध सिवनी जिले में है। बैनगंगा पर एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध है। सिवनी से एन एच सेवन गुजरता है। सिवनी का नामकरण बहुतायत में उपलब्ध सियोना नाम के वृक्ष पर पड़ा है। इस वृक्ष की लकड़ी से ढोलक बनती है। सहकारी क्षेत्र का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना है। प्रथम ट्रिपल पी आधारित मेडिकल कॉलेज सिवनी में प्रस्तावित है। चौथा जिला है बालाघाट जिला। जनसंख्या है बालाघाट की सत्रह लाख एक हज़ार एक सौ छप्पन, क्षेत्रफल है नौ हज़ार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर। छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के साथ मध्य प्रदेश की सीमा बनाता है बालाघाट। पहले यह जिला शिकारियों का स्वर्ग नाम से प्रसिद्ध था। बालाघाट का स्थानीय नाम बुरहा या बुरा था। नहलेसरा बांध चंदन नदी पर निर्मित है तथा इसके निकट अम्मा बाई माई का प्रसिद्ध मंदिर है। लामटा यहाँ धूती बांध वैनगंगा नदी पर निर्मित है। बालाघाट को मैंगनीज की नगरी भी कहा जाता है। बालाघाट धान उत्पादन शीर्ष जिला है। बालाघाट नक्सल प्रभावी जिला है। बालाघाट में बैगा जनजाति पाई जाती है। भारवेली एशिया की सबसे बड़ी भूमिगत मैंगनीज खदान है बालाघाट में। बालाघाट में बांस सर्वाधिक होता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात भी बालाघाट का है, जो है एक हज़ार पर पुरुष, एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार इक्कीस महिलाएं। ये बालाघाट सर्वाधिक लिंगानुपात है। मलाजखंड तहसील तावा नगरी कहते हैं जिसको, मलाजखंड तहसील को, यहाँ से तावा निकलता है। फॉरेस्ट कॉलेज बालाघाट में है। गांगुलपारा जलप्रपात भी है। हिंदुस्तान कॉपर प्रोजेक्ट मलाजखंड बालाघाट अवस्थित है। मिराजपुर व उकबा में मैंगनीज की खदान है। बैनगंगा बागदेव नदियां हैं प्रमुख। लांजी का प्रसिद्ध किला जिसे कलचुरी वंश के शासकों ने बनवाया। कलचुरीकालीन मंदिर है। हट्टा नामक ऐतिहासिक स्थल जो बावड़ी व मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। पांचवा देखते हैं मंडला जिला। मंडला जिला की जनसंख्या दस लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ बाईस, क्षेत्रफल आठ हज़ार सात सौ इकहत्तर वर्ग किलोमीटर। लिंगानुपात है एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार नौ महिलाएं, यह दूसरे स्थान पर है मंडला जिला। पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे में डिंडोरी को पृथक करके मंडला जिला बना। यह एक आदिवासी जिला है। दो राष्ट्रीय उद्यान वाला एकमात्र जिला है। चुटका में परमाणु विद्युत गृह प्रस्तावित है। स्वतंत्रता सेनानी अवंतीबाई यहीं की हैं। बेगाचक क्षेत्र यहीं है। यहाँ फासिल उद्यान कुछ भाग डिंडोरी में इसका जाता है, जो कि प्रदेश का सबसे छोटा 270 वर्ग मीटर है, राष्ट्रीय उद्यान है। इसको भोगुबा पार्क भी कहते हैं।
कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान हालोघाटी मंडला में स्थित है तथा उद्यान का कुछ हिस्सा बंजर घाटी बालाघाट में जाता है। एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जहां हवाई पट्टी है, यह है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। मोतीलाल और बेगलिन महल भी हैं। मंडला जिले की रामनगर तहसील पहले गोंड राजाओं की राजधानी हुआ करती थी और यहाँ पर एक प्रसिद्ध शनि मंदिर भी स्थित है। छठवां जिला है नरसिंहपुर जिला। जनसंख्या है दस लाख बानवे हज़ार एक सौ इकतालीस और क्षेत्रफल देखें तो पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर। राज्य का मध्यवर्ती जिला है नरसिंहपुर। यहाँ का मेला प्रमुख है बरवान का मेला। पर्यटन स्थल यहाँ पर है डमरू घाटी, विशाल शिवलिंग के भीतर लघु शिवलिंग है और नरसिंहपुर का किला और बरवान घाट। यहाँ की प्रमुख फसल हैं सोयाबीन और गन्ना। मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु भी इसे कहा गया है। जाट सरदार द्वारा नरसिंह भगवान का विशाल मंदिर बनवाया गया था। अरहर उत्पादन में प्रथम जिला है। बरहाटा महाभारत कालीन विराट नगरी है। बलथरी, यहाँ पर भीमकुंड और अर्जुन कुंड है। बलथरी में पांडव ने यहीं पर सतधारा निकाली थी तथा राजा बलि की स्थली एवं बलथारी के निकट ही सांकल घाट पर शंकराचार्य जी ने ध्यान किया था। बोहानी आल्हा उदल के पिता जसराज और चाचा बछराज बारहवीं शताब्दी में यहीं के राजा थे। जोटेश्वर, परमहंसी गंगा आश्रम, जोटेश्वर, लोधेश्वर शिव मंदिर, हनुमान टेकरी, पारे के शिवलिंग यहाँ पर है। ब्रह्मांड घाट या मणिसागर कहते हैं, नर्मदा तट पर उपस्थित और ब्रह्मा जी की यज्ञशाला, रानी दुर्गावती मंदिर, हाथी दरवाजा और बराह मूर्ति यहाँ पर स्थित है। अब देखते हैं दोस्तों छठवां जिला छिंदवाड़ा जिला। छिंदवाड़ा जिले की जो जनसंख्या बीस लाख नब्बे हज़ार तीन सौ छः और क्षेत्रफल ग्यारह हज़ार आठ सौ पंद्रह वर्ग किलोमीटर। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है छिंदवाड़ा और छिंदवाड़ा का नाम छिंद वृक्ष की बहुतायत थी, इसी वजह से इसका नाम छिंदवाड़ा पड़ा और साथ ही सह की बहुतायत के कारण छिंदवाड़ा पड़ा है इसका नाम, सह द्वारा से छिंदवाड़ा। मध्य प्रदेश की कुल क्षेत्रफल का तीन दशमलव आठ पाँच प्रतिशत है। सर्वाधिक शक्तिमान राजा वक्त बुलंद ने मुस्लिम धर्म अपनाया था। यहाँ के आदिवासी कला संग्रहालय छिंदवाड़ा में है। छिंदवाड़ा पर प्राचीन काल में राष्ट्रकूटों का शासन था, जिनकी राजधानी नीलकंठ या छिंदवाड़ा थी। एग्रो कॉम्प्लेक्स की स्थापना राज्य द्वारा की गई है। टेक्सटाइल पार्क की घोषणा यहाँ केंद्र सरकार द्वारा। रेयान इंडस्ट्रीज वस्त्र उद्योग है। हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड का कारखाना है। यहाँ कोरकू जनजाति भी पाई जाती है। देवगढ़ में गोंड राजाओं की राजधानी हुआ करती थी देवगढ़ मध्य युग में।
कोयला, तांबा, मैंगनीज का उत्पादन होता है। कुकड़ी खापा तिलवैनी पर्वत श्रेणी पर स्थित साठ फीट ऊंचा जलप्रपात है कुकड़ी खापा। अनहोनी सल्फर युक्त गर्म पहाड़ी का झरना है। कपूरथा कल्याणी देवी का प्रसिद्ध मंदिर है। पातालकोट पातालकोट तामिया तहसील में स्थित सुदूर वन क्षेत्र भारिया जनजाति का घर कहा गया है पातालकोट को। और यहाँ इस घाटी का 1500 फीट निचला क्षेत्र है। माना जाता है यहाँ से एक सुंदर सुरंग, यहाँ एक सुरंग सॉरी सुरंग पचमढ़ी तक जाती है। भारिया के साथ गुंडों जनजातियों गुणों जातियों का निवास भी रहा है। यहाँ दोस्तों गुंडो टाइप हो गया, यहाँ गौड़ जनजाति है, गौड़ जनजातियों का भी निवास है। पातालकोट विकास प्राधिकरण का मुख्यालय है। नगरवाड़ी अनेक गुफाएं मौजूद, एक विशाल गुफा में जिसमें हजारों व्यक्ति आ सकते हैं, इतनी बड़ी यह विशाल गुफा है। पांडुरना गोटमार मेले के लिए विश्व प्रसिद्ध है। मेला प्रतिवर्ष भाद्र पक्ष शुक्ल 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 में जाम नदी पर आयोजित होता है। सबरगांव और पांडुरना लोग पत्थर या गोट देखते हैं। मेला माँ दुर्गा जी को समर्पित रहता है। आठवां जिला देखते हैं डिंडोरी जिला। जनसंख्या है सात लाख चार हज़ार पाँच सौ चौबीस, क्षेत्रफल छः हज़ार एक सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। उन्नीस सौ अंठानवे से मंडला से पृथक होकर डिंडोरी जिला बना। न्यूनतम सिंचित जिला है यह। छत्तीसगढ़ राज्य से सटा हुआ पूर्वी जिला है। जगतपुर इको टूरिज्म जीवाश्म राष्ट्र उद्यान है। लोक नृत्य यहाँ के प्रमुख सुआ, कर्मा, रीना और बिल्मा। प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व चौरानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर वाला यह जिला है। लिंगानुपात में चौथा स्थान है, एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार चार महिलाएं। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला भी जिला है। बैगा एवं गोंड जनजाति पाई जाती है। सरई पिपरिया इसका अधिकांश क्षेत्र राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों ये थे जबलपुर संभाग के जिले और उनकी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.